Hello Everyone, आप देख रहे हैं चैनल AMEEN INFO। दोस्तों, IGNOU के जो Admission है मास्टर्स या फिर अंडर ग्रेजुएट कोर्सेज के, वो 11 अक्टूबर तक चलेंगे फ़िलहाल। हो सकता है इस डेट को फर्दर भी एक्सटेंड करा जाए, लेकिन फ़िलहाल की जो लास्ट डेट है वो 11 अक्टूबर है। और जो इस वीडियो में हमारा मेन कंसर्न है वो एसओएल के स्टूडेंट के लिए है कि काफ़ी बच्चों के Provisional Certificate अभी तक नहीं आए हैं, तो क्या वो बच्चे IGNOU में Admission ले सकते हैं या नहीं ले सकते, इस चीज़ के ऊपर मैं डिस्कशन करने आया हूँ। देखो यार, सबसे पहले तो एक चीज़ मैं यहाँ पर आप लोगों के साथ क्लियर कर देता हूँ। मैंने वो बच्चे भी देखे हैं जिनका Admission IGNOU के अंदर बिना Provisional Certificate के हुआ है, और मैंने वो बच्चे भी देखे हैं कि जिन्होंने बिना Provisional Certificate के IGNOU में अप्लाई कर दिया था, बट उनके Admission में डिस्क्रिपेंसी आ गई। फिर डिस्क्रिपेंसी आने के बाद उन लोगों ने Provisional Certificate अप्लाई किया, मतलब अपलोड किया। तो ये बात कहना कि बिना Provisional Certificate के IGNOU में Admission हो जाएगा, ये बहुत ही रिस्की चीज़ है। और कई बार मैं कह सकता हूँ ये काफ़ी लकी चीज़ भी हो सकती है। कई बार IGNOU Admission अप्रूव कर लेता है बच्चों का बिना प्रोविजनल के भी, और कई बार नहीं भी करता। तो आखिर आप लोगों को क्या करना चाहिए, जिन जिन बच्चों का प्रोविजनल नहीं आया है उन बच्चों को क्या एक्टिविटी करनी चाहिए सो that उनका IGNOU के, IGNOU में जुलाई सेशन में Admission कंफर्म हो जाए। देखो यार, सबसे पहले तो आप लोगों ने marksheet पर स्टैंप लगवा ली होगी यार। देखो ये चीज़ तो ज़रूर से कर लीजिएगा, जो एसओएल के स्टूडेंट हैं marksheet पर स्टैंप ज़रूर से लगवा लीजिएगा। इसका भी अल्टरनेट तरीका मैं आपको वीडियो में बता दूंगा, पहले आप वीडियो पूरी देखिए प्लीज़। देखो यार, पहली कैटेगरी के बच्चे जिन्होंने, जिनका प्रोविजनल नहीं आया है, देखो आप लोग पूरा फॉर्म भर दो, IGNOU का पूरा फॉर्म भर दो फीस समेत। आप जो marksheet वाला सेक्शन है उसमें आप अपनी marksheet अपलोड कर देना, और जो दूसरा वाला ऑप्शन आता है Provisional Certificate का, उसमें भी अपनी marksheet अपलोड कर देना। फिर आप लोग वेट करना, क्या IGNOU आपका Admission कंफर्म कर रहा है या नहीं कर रहा। अगर आपका IGNOU से डिस्क्रिपेंसी निकल जाती है कि सर आपने Provisional Certificate अपलोड नहीं करा, कृपया अपलोड करिए, तब आप अपना Provisional Certificate अपलोड कर देना। फ़र्क नहीं पड़ता IGNOU की लास्ट डेट ओवर हो चुकी होगी या नहीं हो चुकी होगी। अगर आपने उससे पहले पहले फ़ीस भर दी है और अगर कोई डिस्क्रिपेंसी आपके फॉर्म में निकल जाती है तो IGNOU आपके डैशबोर्ड में ही शो करेगा कि ये डिस्क्रिपेंसी है, ये आपने प्रोविजनल अपलोड नहीं किया था, अब कर दीजिए। ठीक है जी। तो अगर जिस वक्त वो डिस्क्रिपेंसी निकलती है, मैं पूरी उम्मीद लगा सकता हूँ कि आप लोगों का Provisional Certificate आपके पास आ चुका होगा। अगर नहीं आता उस टाइम तक भी Provisional Certificate, तो अब आपके पास एक वैलिड प्रूफ होगा। उस प्रूफ को लेकर आप एसओएल कैंपस जा सकते हो और उनसे डिमांड कर सकते हो कि मुझे Provisional Certificate चाहिए। तो एसओएल के जो ऑफिशियल होंगे वो अपने कंप्यूटर में आपका Provisional Certificate जनरेट कर देंगे, जो कि फिर आप एसओएल की वेबसाइट से डाउनलोड कर सकते हो। तो ये एक्टिविटी आप लोग कर सकते हो। I hope आप लोगों की चीज़ें समझ में आ गई हो कि मैं क्या यहाँ पे कहने की कोशिश कर रहा हूँ। मैं सिंपली यही चीज़ कहने की कोशिश कर रहा हूँ। फिलहाल तो आप IGNOU का फॉर्म बिना Provisional Certificate के फिलअप कर दीजिए।
और जब डिस्क्रिपेंसी निकलेगी, अगर निकलती है डिस्क्रिपेंसी तो Provisional Certificate आई होप कि उस टाइम तक आप लोगों का आ जाना चाहिए, क्योंकि अभी जो बीए प्रोग्राम के बीए प्रोग्राम कोर्स को छोड़कर जो बाकी के कोर्सेज हैं उनका Provisional Certificate 8 से 10 दिन के अंदर जनरेट होना शुरू हो गया है काफ़ी बच्चों का। मैं मानता हूँ काफ़ी बच्चों का अभी तक नहीं भी हुआ होगा, तो आप लोग एसओएल कैंपस जाकर रिक्वेस्ट कर सकते हैं उनसे कि मुझे अपना Provisional Certificate चाहिए। ठीक है जी, एक तो ये चीज़ हो गई। दूसरी चीज़ जो मैं डिस्कस करने वाला था वो ये था कि बहुत से बच्चों के पास Provisional Certificate होगा, लेकिन वो ये सवाल करते हैं कि सर मेरे पास Provisional Certificate है, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन क्या IGNOU फॉर्म के लिए marksheet वेरीफाइड होने वाली कंपलसरी है या नहीं? मतलब marksheet स्टैम्प वाली अपलोड करूँ या बिना स्टैम्प वाली अपलोड कर दूँ? इसका भी मैं आपको यही सॉल्यूशन दूंगा कि अगर आप एसओएल कैंपस नहीं जा पा रहे हो फिलहाल marksheet पर स्टैम्प लगवाने, तो आप बिना स्टैम्प लगी हुई marksheet प्लस Provisional Certificate अगर आपके पास आ गया है तो उसको अपलोड कर दो और मंडे ट्यूसडे में स्टैम्प लगवाइए आओ कैंपस से। खुद नहीं जा सकते, अपने किसी रिलेटिव को भेज दो, अपने किसी फ्रेंड को भेज दो। आउट ऑफ स्टेशन हो, दिल्ली में नहीं हो तो दिल्ली में जो आपका फ्रेंड या रिलेटिव रहते हैं उनको भेज सकते हो अपने बिहाफ पर, कोई दिक्कत नहीं है। स्टैम्प लगवाकर वो लोग आ जाएंगे, कोई इशू नहीं है। और अगर आपने बिना स्टैम्प वाली marksheet से IGNOU में Admission form fill करा और in case IGNOU admission approve नहीं करता, वो बोलता है कि वेरीफाइड marksheet अपलोड करिए, तो कोई दिक्कत नहीं है, आप स्टैम्प लगवा कर आ जाओगे तो वो वाली marksheet अपलोड कर देना। देखो यार, IGNOU में बहुत ही रिलैक्सेशन होता है बच्चों के लिए। अगर फॉर्म फिल करते टाइम कोई डॉक्यूमेंट गलत पाया जाता है तो उसको रिजॉल्व करने का प्रॉपर टाइम आप लोगों को दिया जाता है। तो मुझे नहीं लगता कि एसओएल के ऐसे स्टूडेंट जिनका अभी तक रिजल्ट सब कुछ क्लियर हो चुका है वो डेफिनेटली जुलाई सेशन में ही IGNOU में Admission ले सकते हैं। आप लोग ये सोचकर बैठोगे यार जनवरी में ले लूँगा, कोई बात नहीं, आप जनवरी में ले सकते हो, छः महीने ही आपके वेस्ट होंगे। लेकिन इस वीडियो का मेन पर्पस जो मेरा था वो यही था कि आप अगर चाहो तो जुलाई सेशन में भी Admission ले सकते हो। थोड़ा माइंड का इस्तेमाल करके आप IGNOU का फॉर्म भर दीजिए। जो चीज़ें मैंने बताई हैं आई होप आप लोगों के वो चीज़ें समझ में आ गई होंगी। अगर प्रोविजनल नहीं है तो बिना प्रोविजनल के फॉर्म भर दो, डिस्क्रिपेंसी निकलती है तो प्रोविजनल अपलोड कर देना उस टाइम तक, यानी कि जब तक आपकी डिस्क्रिपेंसी निकलेगी तो आई होप प्रोविजनल आ जाना चाहिए। अगर उस टाइम तक भी नहीं आता तो अब तो आपके पास बहुत ही स्ट्रॉन्ग प्रूफ होगा, देखो जी मेरे को यहाँ पर अपलोड करना है प्रोविजनल, IGNOU डिमांड कर रहा है, आप जनरेट कर दीजिए। तो definitely SOL will generate your Provisional Certificate अगर आप एसओएल कैंपस जाओगे। और अगर वेरीफाइड marksheet नहीं है, यानी कि स्टैम्प वाली marksheet नहीं है, तो बिना स्टैम्प वाली अपलोड कर दो, साथ में Provisional Certificate तो आ गया होगा आपका अगर, तो उसको भी अटैच कर दो। डिस्क्रिपेंसी निकलती है तो अगेन वेरीफाइड वाली marksheet उस डिस्क्रिपेंसी को रिजॉल्व करने के लिए वहां पर अपलोड कर देना।
और मैं अगेन रिपीट करता हूँ, मैंने ऐसे भी बच्चे देखे हैं जिनका बिना Provisional Certificate के Admission IGNOU में हुआ है, और मैंने ऐसे भी बच्चे देखे हैं जिन्होंने बिना Provisional Certificate के IGNOU में अप्लाई किया था, बट वहाँ पर डिस्क्रिपेंसी आ गई थी कि अपना Provisional Certificate अपलोड करो। तो ये बात कहना बहुत ही रिस्की वाली बात है कि बिना प्रोविजनल के 101% आपका IGNOU में Admission हो जाएगा। अगर आप लकी हो तो हो जाएगा, नहीं होता तो आपको टेंशन नहीं लेनी है। जो अल्टरनेट तरीके मैंने आपको अभी बताए उसका इस्तेमाल करिए, आप जुलाई सेशन में काफ़ी ईजिली IGNOU में Admission ले पाओगे। ठीक है, तो फिलहाल 11 अक्टूबर लास्ट डेट है, डिस्क्रिप्शन में लिंक है कि IGNOU का फॉर्म कैसे भरते हैं, और आप आपके सारी चीज़ें समझ में आई होप आ गई हूँ, तो वीडियो को शेयर कर सकते हैं। Thank you.